तो दोस्तों, दिल्ली से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। Gangaster Lawrance Bishnoi व Sampat Nehra गैंग के शार्प शूटर को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसने प्रॉपर्टी डीलर से एक करोड़ रुपए की रंगदारी मांगी थी। वीडियो लास्ट तक देखते रहना, पूरा मामला जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपको बताएं कि पुलिस ने आरोपी के पास से वारदात में इस्तेमाल बाइक, वारदात के समय पहने गए कपड़े व अन्य सामान वारदात बरामद कर लिए गए हैं और आरोपी ने अपने साथी शुभम के साथ मिलकर वारदात को अंजाम दिया था, यह भी खुलासा हो चुका है। तो चलिए अब जान लेते हैं आखिरकार मामला क्या है। नरेला इलाके में प्रॉपर्टी डीलर के दफ्तर पर गोली चलाकर एक करोड़ रुपए की रंगदारी मांगने के आरोप में दिल्ली पुलिस की अपराध शाखा ने Gangster Lawrence Bishnoi और Sampat Nehra गैंग के शार्प शूटर को गिरफ्तार कर लिया है और आरोपी की पहचान प्रेम नगर रोहतक हरियाणा निवासी Naveen सिंधु उर्फ अक्षित उर्फ चीता, जो कि उन्नीस साल का है, उसके रूप में हुई है। और पुलिस ने आरोपी के पास से वारदात में किए गए यूज यानी कि जिन जिन साधनों का प्रयोग किया गया था उन सबको भी बरामद कर लिया है, जैसे कि बाइक बरामद कर ली गई है और उस समय पहने गए कपड़े भी बरामद कर लिए गए हैं। आरोपी ने अपने साथी शुभम के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया था। तो बड़ा खुलासा तो यही होकर निकल कर आ रहा है कि अब उसके साथी शुभम का भी नाम सामने निकल कर आ गया है और अपराध शाखा की टीम Naveen से पूछताछ कर सके उसके लिए शुभम को भी गिरफ्तार करने की जल्द से जल्द कोशिश कर रही है। और जैसे ही इसकी तलाश पूरी होगी तो इस केस का खुलासा हो पाएगा कि आखिरकार किसके गैंग के लिए काम करते थे और किस प्रकार से यह वारदात को अंजाम पूरी तरीके से दिया है। और दोस्तों, अपराध शाखा की पुलिस उपायुक्त मोनिका भारद्वाज ने बताया कि सत्रह नवंबर को नरेला इलाके में प्रॉपर्टी डीलर अनिल से रंगदारी मांगे जाने की शिकायत दर्ज कराई गई थी। अनिल ने बताया कि उसके कर्मचारी के पास व्हाट्सएप पर एक ऑडियो क्लिप आई थी, उसमें आरोपी ने खुद को Sampat Nehra गैंग का सदस्य बताकर अनिल से एक करोड़ रुपए रंगदारी देने की डिमांड की थी। इसी दौरान करीब ग्यारह बजकर छः मिनट पर अज्ञात बदमाशों ने अनिल के दफ्तर पर कई राउंड फायर किए और फायर करने के बाद में वहां से भाग गए। उसके बाद अनिल ने यह सब मामला पुलिस को दर्ज करवाया और उसके बाद पुलिस ने तलाशी करने के बाद एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया और दूसरे आरोपी का भी नाम सामने निकल कर आ रहा है, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है। तो दोस्तों, आपको बताएं कि मौके पर आरोपियों ने हाथ से लिखा पर्चा भी फेंक दिया था और सूचना मिलते ही पुलिस वहां पर पहुंची। पुलिस को मौके से एक खोखा व तीन गालियों के लैड बरामद हुए।
लोकल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। मामले की जांच अपराध शाखा को ट्रांसफर कर दी गई है। एसीपी उमेश बर्थवाल व इंस्पेक्टर सत्येंद्र मोहन की टीम ने छानबीन शुरू कर दी। इस दौरान टीम ने लंबी जांच के बाद एक आरोपी Naveen आर के पुरम इलाके से गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद पूछताछ के दौरान आरोपी ने वारदात में अपना हाथ होने की बात कबूल ली और आरोपी ने Naveen ने बताया कि 17 नवंबर को उसने अपने दोस्त की बाइक का इंतजाम किया। वहां से वह सोनीपत अपने दोस्त शुभम के पास पहुंचा। सुबह करीब साढ़े आठ बजे वह नरेला पहुंचे। यहां गैंग के गुर्गे रोहित ने व्हाट्सएप कॉल पर अनिल से एक करोड़ की रंगदारी मांगने के लिए कहा। रोहित के कहने पर आरोपियों ने वारदात को अंजाम दे डाला। बाद में आरोपी फरार भी हो गए थे, लेकिन पुलिस शुभम की तलाश कर रही है और जल्द से जल्द उसको भी गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है। तो दोस्तों अब देखते हैं कब तक गिरफ्तार होता है और आगे क्या कुछ होकर निकल कर आता है। जैसे ही कोई बड़ी खबर निकल कर आएगी सबसे पहले हम आपको वीडियो बनाकर देंगे। तो ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल Amazing Sanjay को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं और comment करके बताएं कि Gangster Lawrance.